हेलो एवरीवन, सिर्फ पाँच मिनट के अंदर ये बन जाने वाला नाश्ता आप पूरे एक महीने तक एंजॉय कर सकते हो। सिर्फ एक चम्मच तेल से बना हुआ नाश्ता, जिसे छोटे बच्चे और बड़े दोनों ही बेहद पसंद करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है ये Makai ke murmura, मेरे यहाँ इजीली मिल जाता है, आपके यहाँ कहीं दिखे तो आप आराम से इसे ले लीजिए, इससे बहुत अच्छा नाश्ता बनता है। ये कोई भी किराना स्टोर में मिल जाता है। यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई में सिर्फ एक चम्मच तेल लिया है, उसमें मैंने यहाँ पर एक कटोरी कच्ची वाली मूंगफली ले ली है, जिसे हम पीनट्स भी कहते हैं या फिर गुजराती में सिंगदाना भी कहा जाता है और मूंगफली भी कहा जाता है। इसे हम धीमी आंच पर 70% तक रोस्ट करेंगे। उसके बाद मैंने एक कटोरी चना दाल ले ली है, जिसे फुटाना भी कहते हैं। अब इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इसको एकदम टेस्टी बनाने के लिए एक चम्मच आमचूर पाउडर ले लिया है, आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच हमारा सादा नमक। अब ये सारी सामग्री को अच्छे से हम इसको सेक लेंगे ताकि सारे मसाले इसके साथ घुल मिल जाए। एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, हमने जीरा पाउडर लास्ट में लिया है क्योंकि वो जल्दी से सीख जाता है। थोड़े से मैंने किशमिश ले लिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और मैंने दो चम्मच सफ़ेद वाले तिल भी ले लिए हैं। यहाँ पर आपको लाल मिर्च पाउडर डालना हो तो वो भी ले सकते हो। साथ में यहाँ पर जो हमारे Makai ke murmura है वो इसके साथ रोस्ट कर देंगे ताकि सारा मसाला जो मूंगफली और दालिया दाल में है वो हमारे मकई के पहवा में कोट हो जाएगा। आपने सफ़ेद वाले चावल के कुरमुरा तो बहुत खाए होंगे, पर ये आपको कोई किराना स्टोर में मिल जाए तो इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। और इसको ठंडा होने के बाद आप कोई भी बॉटल में भर दीजिए। ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, रेसिपी आपके सामने है, देर किस बात की है, आप भी बनाइए, खाइए और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर से शेयर करिए। आपके एक लाइक और कमेंट से मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है।